दोस्तों, health insurance सीरीज में नए वीडियो में आपका स्वागत है। नया ट्रेंड है health insurance का और वो नया ट्रेंड है comprehensive plans. तो दोस्तों, इसको समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो गया है। अगर आपके पास health insurance है तो भी आपके लिए बहुत सारी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आने वाली है और नहीं है तो इसके बारे में आप जरूर सोच सकते हैं दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आगे है। दोस्तों, comprehensive plans का मतलब है, समझ लीजिए आप किसी रेस्टोरेंट में गए हैं और वहां पर जैसे बुफे लगा है वैसा ही आप समझ लीजिए ये होते हैं comprehensive प्लान। सब चीजें आपको एक ही जगह पर मिल जाएगी, अलग-अलग चीजों के लिए आपको कहीं पर दौड़ना नहीं पड़ेगा दोस्तों। तो वो चीज है, यहां पर आपको हर चीज एक जगह से मिल जा रही है। अगर आप इसको एक पैकेज कह सकते हैं तो ज्यादा सही रहेगा। और आपका चूंकि इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं, जी हाँ, वर्ड ध्यान में रखिए, मैंने इन्वेस्टमेंट कहा है। आप यहाँ चूंकि इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट का बेस्ट वैल्यू यहाँ पर मिलेगा। और इन सब जो प्लान्स होते हैं comprehensive प्लान्स, उसमें सब कुछ रहता है, एक या दो एलाकाटे की तरह नहीं रहती है चीजें। यहाँ पर सब कुछ, कोई भी health insurance से रिलेटेड चीजें जो भी है, हेल्थ को लेकर चीजें हैं, सब कोई चीज की चिंता करने की जरूरत नहीं होती है। जैसे कि प्री हॉस्पिटलाइजेशन, हॉस्पिटलाइजेशन से पहले क्या करना है, जैसे डॉक्टर चेकअप कराने जाते हैं, कुछ टेस्ट की जाती है, तो वो सब चीजें। पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन बहुत सारी चीजें, क्या-क्या दवाइयां होती है, क्या-क्या फिर उसके बाद थेरेपेटिक क्या-क्या चीजें करनी पड़ती है, वो सब चीजें। हॉस्पिटलाइजेशन के समय क्या-क्या खर्चे होते हैं, वो सब चीजें तो है ही दोस्तों, लेकिन ये दोनों एडेड चीजें हैं। एम्बुलेंस का खर्चा है और कैशलेस ट्रीटमेंट है। तो ये सब चीजें जो है comprehensive प्लान्स के अंदर आती है। और अब आजकल चूंकि अवेयरनेस बहुत ही बढ़ गया है तो इनके कॉस्ट भी ज्यादा नहीं होते हैं। मैं आपको एक सैंपल आपको दिखाता हूं ताकि आपको और ज्यादा आइडिया आए। तो दोस्तों, यहां पर हम आपको सैंपल दिखा रहे हैं, जैसे प्लेटफॉर्म है गेट वाइटल, उनका समझ लीजिए आपने 12 महीने का health insurance लिया हुआ है। तो दोस्तों, यहां पर ये जो comprehensive प्लान्स जो होते हैं वहां पर हॉस्पिटलाइजेशन का खर्चा, एम्बुलेंस का खर्चा, डे केयर का जो प्रोसीजर है उसका खर्चा, प्री हॉस्पिटलाइजेशन, पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन, ये सब चीजें कवर होती है। और यहां पर एक सैंपल आपको मैं दिखा दूं, समझ लीजिए आपने 10 लाख रुपए तक का आपने सम इंश्योर्ड लिया हुआ है और आपने समझ लीजिए पैंतीस हजार का डिडक्टेबल चुना है। पैंतीस हजार का डिडक्टेबल का यहां मतलब आपको समझा दूं, समझ लीजिए आपका सब कुछ मिला के खर्चा हुआ 2 लाख रुपए, तो पैंतीस हजार आपको देने पड़ेंगे और बाकी के एक लाख पैंसठ हजार जो है वो खर्चा जो है वो कंपनी देगी। तो और उसके बाद भी कोई भी खर्चा होता है वो कंपनी ही देगी, आपको सिर्फ पैंतीस हजार ही देना है। तो अगर ऐसा एक प्लान लेते हैं तो ये देखिए आपके सामने है प्रीमियम 276 रुपीस पर मंथ। ये भी आपके पॉकेट के लिए बहुत ही हल्का है, ये आपकी एक तरीके से सेविंग भी है और एक्सपेंसेस तो मैं नहीं करूँगा, इन्वेस्टमेंट कहूँगा। पॉजिटिव इन्वेस्टमेंट आप लोग एसआईपी में करते ही हैं, हर महीने 2000, 5000, 10000, 50000 तक इन्वेस्ट करते हैं। 276 है तो एक तरीके से प्रीमियम है। एडवांटेज टैक्स के भी है तो वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो ये गेट वाइटल का प्लेटफॉर्म है, बिल्कुल मैं आपको मोटिवेट करूँगा कि आप इसको एक्सप्लोर करें और वहाँ जाके खुद देखें। और अभी जो मैंने लिंक दी हुई है नीचे, अगर वहाँ पर आप एक्ट करते हैं तो 500 आपको वाइटल के जो पॉइंट्स है, एक तरीके से कैशबैक है, वो भी आपको मिलेगा। अब आपको comprehensive प्लान के एडवांटेजेस बता देते हैं दोस्तों। जैसे डे केयर प्रोसीजर्स है, जैसे कि समझ लीजिए कीमोथेरेपी है, रेडियोथेरेपी है, लिवर बायोप्सी है, कैटरेक्ट का ऑपरेशन है, कोरोनरी एंजियोग्राफी और बहुत सारी चीजें हैं। तो ये सब जो डे केयर के जो प्रोसीजर्स हैं ये सब यहाँ पर कवर्ड रहते हैं। तो यहाँ पर जनरली बहुत जगह में होता है कि हॉस्पिटलाइजेशन मैंडेटरी होता है, तो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। तो आपकी पॉकेट के लिए भी ये थोड़ा हल्का है। और दूसरी चीज है सबसे इंपॉर्टेंट, यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर अंडरलाइन भी कर देता हूँ कि जो आप स्ट्रेस है वो आपको नहीं लेना पड़ता है दोस्तों, तो वो एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। अगली चीज है प्री एंड पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर दोनों अलग कर देता हूँ। प्री हॉस्पिटलाइजेशन में जैसे हॉस्पिटल से पहले आप कंसल्टेशन करेंगे डॉक्टर्स के साथ, इन्वेस्टिगेशन जो रिपोर्ट्स होंगी वो सब होगा। तो 30 दिन पहले, एडमिशन के 30 दिन पहले के जो भी काम होंगे वो सब प्री हॉस्पिटलाइजेशन में होते हैं दोस्तों। और हॉस्पिटलाइजेशन, डे केयर जो पर्पस है, ट्रीटमेंट है, ये सब यहाँ पर कवर होता है। और फिर उसके बाद जो भी है ट्रीटमेंट है वो होती है। और उसके बाद जो पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन, मतलब समझ लीजिए आपका डिस्चार्ज हो गया है तो उसके बाद भी आपको कंसल्टेशन करना पड़ता है, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स आपको लानी पड़ती है, वो सब काम तो 60 दिन डिस्चार्ज के 60 दिन बाद भी ये सब यहाँ पर रहता है दोस्तों। तो ये सब इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको जरूर जाननी चाहिए जब आप comprehensive प्लान को ऑप्ट करते हैं दोस्तों। तो ये सब कुछ पॉजिटिव चीजें हैं जो आपको एज ए हम कहें कि एज ए पर्सन, एज क्योंकि आप अपने लिए अपनी फैमिली के लिए सोच रहे हैं तो ये आपके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। Comprehensive प्लान में एक और एडवांटेज है, वो है एंबुलेंस का कवर। जो कुछ भी अगर जरूरत पड़ती है तो दोस्तों दो हजार रुपए तक का जो भी एंबुलेंस के जो खर्चे हैं, एक्सपेंसेस हैं, वो भी कवर्ड रहते हैं जब हम बात करते हैं कॉम्प्रहेंसिव प्लान में। तो आपने देखा कि कॉम्प्रहेंसिव में एक तरीके से बुफे की तरह है, आपको बहुत सारी चीजें एक जगह पर मिल जा रही है। हॉस्पिटलाइजेशन से पहले की चीजें, हॉस्पिटलाइजेशन जब हो रहा है, ट्रीटमेंट हो रही है तब की चीजें, और उसके बाद भी साठ दिन के लिए चीजें हो जा रही है, तो सब कुछ एक जगह पर आपको मिल जा रहा है दोस्तों। तो ये सब कुछ एडवांटेज इसके रहते हैं। अब उसके अलावा ऐसा नहीं है कि सब कुछ यहाँ पर इंक्लूडेड है, कुछ कुछ प्रोसीजर्स हैं जो इंपॉर्टेंट प्रोसीजर्स जो कि इंक्लूडेड नहीं है और वो भी आपको जानने चाहिए, वो भी हम आपको बताते हैं। अब ये देखिए, यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर नॉट कवर्ड पर यहाँ अंडरलाइन कर दिया है, कुछ चीजें कवर्ड नहीं होती है। समझ लीजिए इलीगली या फिर जानबूझ के खुद को इंजरी की हुई है और हॉस्पिटलाइजेशन हुआ है तो ये कवर नहीं होगा। फिर ऐसा कोई ट्रीटमेंट जानबूझ के, टोबैको है या अल्कोहल है या कोई नारकोटिक, कुछ भी ऐसा कोई पदार्थ लिया गया है और उसके कारण से बीमारी होती है और हॉस्पिटल जाना पड़ता है तो ये भी कवर नहीं होगा। तो वो चीज को आप ध्यान में रखिए। फिर कॉस्मेटिक और प्लास्टिक सर्जरी है, ये भी कवर नहीं होगा, लेकिन ये कुछ केसेस में कवर होता है, तो वो भी आपको जो भी है पॉलिसी आप जब लेंगे तो वो आपको समझना है दोस्तों। एसटीडी जैसे होते हैं, एचआईवी है, एड्स है, तो ये सब भी कवर में नहीं आते हैं। फिर डेंटल या ऑप्टिकल केयर जो है वो भी कवर में नहीं आता, लेकिन कुछ केसेस में यहाँ पर समझ लीजिए इमरजेंसी हुई या इमरजेंसी हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत पड़ी तब ये आपको अप्रूवल मिलेगा। बट जनरली यहाँ पर भी अगर आप कुछ करते हैं, सामने से अगर आपका दांत का कुछ प्रॉब्लम है, कैविटी का है, तो वहाँ पर रूट कैनाल है, तो वो जनरली कवर्ड नहीं होता है जो मेडिक्लेम है या फिर कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसीज है उसमें। दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल आपको मोटिवेट करेंगे दोस्तों, आपके कुछ भी डाउट है तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिए। आपको कुछ इनफैक्ट ऐड करना है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, ताकि पूरी कम्युनिटी को एक तरीके से एडवांटेज मिले, नॉलेज शेयरिंग हो। दोस्तों आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप एक्सप्लोर कर सकते हैं जो गेट वाइटल की जो लिंक दी हुई है, आपको एडवांटेज होगा, आपको नया कुछ जानने को मिलेगा। पूरी पॉलिसीज अब अगर आप पढ़ेंगे तो दोस्तों आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much दोस्तों।